मैं फ़ीस पे हो गया है।
मेरा नाम है आस्था, मेरा फेवरेट फूड है पास्ता। मैं दिखाऊंगी आपको अपने MBBS का रास्ता। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, आपको नीट का है वास्ता। पहले तो बहुत ज़्यादा सॉरी कि इतने लंबे गैप के बाद वीडियो जा रहा है, बट जब नीट के बाद आप घर पे बैठे होते हो, कुछ नहीं कर रहे होते हो, बस दिन भर चिल कर रहे होते हो और सडनली फिर कॉलेज आ जाता है जिसमें नाइन टू फाइव का पैक्ड शेड्यूल होता है, प्रैक्टिकल, पढ़ाई, घर से दूर, होम सिकनेस, उन सब की वजह से मेरे को बिल्कुल याद नहीं रहा कि मेरा यूट्यूब चैनल भी है या फिर मेरे को वीडियो भी एडिट करके डालना है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा लंबा गैप हो गया। ये कॉलेज MOVE IN VLOG है जो कि ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर से शूट होना स्टार्ट हुआ था और इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि मेरा कितना ज़्यादा लगेज था और मेरे को ड्रॉप करने के लिए मेरी पूरी फैमिली गई थी। बस मेरा छोटा भाई मेरे को ड्रॉप, ड्रॉप करने के लिए नहीं गया था। ये स्टेशन का क्लिप है। मेरी ट्रेन थर्टीन्थ को रात में थी राजेंद्र नगर टर्मिनल से। क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा लगेज था तो काफ़ी लोग लग रहे थे, अ, लगेज उठाने के लिए। और फिर यहाँ पे मेरा छोटा भाई, हम लोग लास्ट में जितना भी टाइम स्पेंड कर सकते थे एक दूसरे के साथ करने का ट्राई कर रहे थे, क्योंकि मैं और मेरा छोटा भाई एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्लोज़ हैं। जब हम घर पे थे तब मोस्ट ऑफ द टाइम हम दोनों साथ में ही रह-, रहते थे और अभी उसको च-, उसको चले जाना था, वो मेरे को ड्रॉप करने किशनगंज नहीं आ पाया। तो हम लोग ट्राई कर रहे थे कि जितना भी ज़्यादा टाइम हो सके एक दूसरे के साथ स्पेंड कर लें। यहाँ पे हम लालू को पैसे दे रहे हैं क्योंकि हम उसकी बड़ी बहन है तो ये तो बनता है। और उसके बाद जो भी टाइम था ट्रेन का, जो भी दस पंद्रह मिनट थे, वो हम आकाश के साथ ही स्पेंड कर रहे थे। और अभी भी जब हम ये क्लिप एडिट कर रहे हैं तो मेरे को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है। फिर रात में हमने चाय पिया और उसके जाने का टाइम हो गया था, ट्रेन के खुलने का टाइम हो गया था और आकाश चला गया। बहुत ज़्यादा रोए हैं हम दोनों, बहुत ही ज़्यादा रोए हैं। और ट्रेन पे रात भर मेरी फैमिली में से कोई भी नहीं सोया था क्योंकि हम लोग सब लोग अपसेट थे। तो, अ, फिर रात में हमने थोड़ा यही शूट, वीडियो शूट करा एंड then फिर रात भर ऐसे ही रात कट गया। और फिर हम लोग सुबह किशनगंज पहुँचे, अ, अलेवन ओ क्लॉक के अराउंड। जब सबसे पहले हम किशनगंज स्टेशन उतरे तो मेरे दिमाग में जो सबसे पहला थॉट आया वो यही आया कि ये स्टेशन बहुत ज़्यादा छोटा है, क्योंकि पहली बार स्टेशन आ रहे थे। जब फर्स्ट टाइम हम एडमिशन के लिए किशनगंज आए थे तब उस टाइम हम बाई रोड आए थे, तो ये स्टेशन पहली बार ही गए थे किशनगंज के। सॉरी फॉर द वॉइस, मेरा गला थोड़ा ख़राब है। स्टेशन पे थोड़ी देर रुकने के बाद और चाय पीने के बाद हम लोग फिर, अ, होटल की तरफ चले गए।
कैसा लग रहा है किशनगंज पहुंच के?
बहुत ज़्यादा अच्छा।
<laughs> फेक।
हमने फिर होटल में चेक इन किया, वहाँ का क्लिप हम नहीं बना पाए क्योंकि बहुत ज़्यादा जल्दी हो रहा था, ट्रेन भी थोड़ा लेट पहुँचा था और हमें हॉस्टल भी जाके शिफ्ट करना था। तो हम लोग होटल में चेक इन करने के बाद वहाँ पे फ्रेशन अप होने के बाद डायरेक्ट खाना खा के और फिर कॉलेज के लिए निकल गए।
मैं फ़ीस पे हो गया है। हॉस्टल भी अलॉट हो गया है।
और यहाँ पे मम्मी और मामी ने मेरा पूरा रूम अरेंज कर दिया है। रूम टूर भी आएगा, जल्दी आएगा। ये अलमीरा मेरे को ख़रीदना पड़ा था, वो हॉस्टल में प्रोवाइड नहीं किया गया था। और फिर मेरी बॉलीवुड फैमिली, हमने रात में अपने अपना कैंपस पे, अपने कैंपस में थोड़ा फ़ोटो वोटो क्लिक करवाया, वीडियोस बनाए। मेरा कैंपस रात में बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। इवन पूरे किशनगंज में सबसे ज़्यादा सुंदर जो चीज़ है वो मेरा कैंपस ही है।
Late night ride in Kishanganj guys.
ये हमारी लैम्बोर्गिनी दिखाओ।
ये हमारी लैम्बर।
ਗੱਡੀ लैम्बोर्गिनी ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੀ।
फिर हम लोग सब लोग थके हुए थे। नेक्स्ट डे वहाँ पे मेरे भैया का हॉस्पिटल है, तो हॉस्पिटल देखने के लिए गए हम लोग। सब लोग ने हॉस्पिटल देखा, उनसे बहुत सारी बातें हुई, बहुत अच्छा लगा हॉस्पिटल देखने के बाद, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा। और फिर भैया भैया ने ही हमें मेरे कॉलेज तक ड्रॉप कर दिया क्योंकि सेम डे पेरेंट्स को निकलना था, उनकी ट्रेन थी दोपहर ढाई बजे की, तो वो लोग फिर चले गए। और हम बहुत ज़्यादा इमोशनल थे, इवन सब लोग इमोशनल थे, इसलिए भैया ने भी कुछ भी शूट नहीं किया। उन लोगों का जाते हुए का कोई भी क्लिप नहीं है, ना ही उसके बाद मैंने अभी तक एक महीना में ज़्यादा कुछ भी शूट किया है, ना ही टाइम मैनेज हो पा रहा है क्योंकि सब कुछ बहुत ज़्यादा नया है मेरे लिए अभी। अभी हम दो दिन के लिए घर वापस आए थे, तब जाके ये वीडियो एडिट होके यूट्यूब पे जाएगा और जिस दिन ये जाएगा उस दिन हम वापस कॉलेज चले जाएंगे। लेकिन मेरे से जितना हो पाएगा उतना ट्राई करेंगे हम मेड स्कूल का कंटेंट शूट करने का। फर्स्ट ईयर्स फर्स्ट ईयर में काफ़ी कुछ नया हो रहा होता है क्योंकि नीट के बाद सडनली ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो उतना कोप अप कर पाना अभी थोड़ा मुश्किल हो रहा है। थोड़े दिन बाद जब इन सब चीज़ से यूज़ टू हो जाएंगे, शेड्यूल से, जब चीज़ें कम हेक्टिक लगने लगेगी, तब हम शूट करने का ट्राई करेंगे। Till then if you like this blog do like, share and subscribe.